हेलो गाइस, तो बहुत दिनों से वीडियो नहीं बन पा रहा था, ठीक है। तो आज हम बताएंगे आपको अलंकार से रिलेटेड इंपॉर्टेंट थ्योरी, ठीक है, और शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, मतलब किस तरह से अलंकार को तैयार किया जा सकता है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि यह video class tenth, class twelfth और हाई लेवल कंपटीशन एग्ज़ाम वालों के लिए है, जो और जिसमें हिंदी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके लिए भी है, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखिएगा ज़रूर। तो इसमें हमारा क्या दिया गया है, श्लेष अलंकार, ठीक है। तो इसमें दिया गया है श्लेष अलंकार। तो श्लेष अलंकार क्या होता है, श्लेष अलंकार, अलंकार किसे कहते हैं? तो एक शब्द के अनेक अर्थ होते हैं उसे हम श्लेष अलंकार कहते हैं। क्या? एक शब्द के अनेक अर्थ होते हैं, इसको ध्यान में रखिए। शॉर्ट ट्रिक क्या है, श्लेष अलंकार किसे कहते हैं, आपको सिंपल भाषा में बताना है। एक शब्द के अनेक अर्थ होते हैं उसे हम श्लेष अलंकार कहते हैं। तो इसका उदाहरण क्या है, आपको उदाहरण बताना जरूरी है। यदि आप क्लास टेंथ यानी क्लास दस और क्लास बारह में हैं या नौ में है या ग्यारह में है, तो आपको उसमें अलंकार पूछने पूछेगा। तो श्लेष अलंकार एक शब्द के अनेक अर्थ जिसके होते हैं उसे हम श्लेष अलंकार कहते हैं। और उसके उदाहरण क्या है, सिंपल सा उदाहरण है, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, पानी न गए उबरे मोई मानस चुन, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक शब्द के अनेक अर्थ आए हैं, यानी कि दो बार आए हैं, ठीक है। तो यानी कि पानी का पहला अर्थ है मन, मनुष्य के संदर्भ में है, जो है पानी का पहला संदर्भ है, यानी कि जो पानी है सबसे पहले मनुष्य के लिए प्रयोग किया गया है इसमें। जब इसका मतलब विनम्रता से ही है, रहीम रहीम कह रहे हैं कि मनुष्य में हमेशा विनम्रता यानी पानी होना चाहिए, विनम्रता यानी कि मनुष्य में हमेशा पानी होना चाहिए। पानी का दूसरा अर्थ है आभा, तेज या चमक से है, जिसके बिना मोती का कोई मूल्य नहीं है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे इस उदाहरण का ये क्या है, हिंदी वर्जन है, ठीक है। यानी कि रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, पानी गए न उबरे मोई मानस चुन। तो ये इसका क्या है, हिंदी वर्जन है। तो आप उदाहरण के साथ साथ आप उसका हिंदी भी समझिए और अलंकार का ट्रिक भी समझिए। एक शब्द के अनेक अर्थ होते हैं उसे हम अलंकार कहते हैं। यहाँ पर देखिए चुन और सुन, यहाँ पर दो शब्द आए हैं, ठीक है, इसका ध्यान में रखिएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट की बात करते हैं। तो हमारा नेक्स्ट अलंकार क्या है, यमक अलंकार। क्या दिया गया है हमारा नेक्स्ट है यमक अलंकार। क्या है, सॉरी हाँ, हमारा नेक्स्ट क्या है, यमक अलंकार। तो यहाँ पर यमक अलंकार की परिभाषा क्या होगी, हाँ तो गाइस यहाँ पर सॉरी हाँ यहाँ पर यमक अलंकार की क्या परिभाषा होगी, एक ही शब्द एक से अधिक बार आए और अर्थ अनेक हो, यानी कि एक ही शब्द अनेक से यानी कि एक ही शब्द एक से अधिक बार आए, एक ही शब्द एक से अधिक बार आए और उसका अर्थ क्या हो, अनेक यानी कि अनेक हो, अलग अलग हो, तो उसे हम यमक अलंकार कहते हैं। तो ये थी हमारी यमक अलंकार की परिभाषा। ठीक है, यमक अलंकार की यह परिभाषा है, एक ही शब्द के एक से अधिक बार आ, क्या है, ये एक से अधिक बार आए और अर्थ अनेक हो, एक से अधिक बार आए वो शब्द और उसका अर्थ अनेक हो, उसे हम यमक अलंकार कहते हैं। आइए यहाँ पर देखिए दिया गया है, इसके उदाहरण क्या है, काली घटा का घमंड घटा, काली घटा का घमंड घटा। यहाँ पर काली घटा का घमंड घटा, यहाँ पर देखिए घटा शब्द दो बार आया है, लेकिन इसका क्या है, अर्थ क्या है, अलग अलग है। ठीक है, और दूसरा देखिए, कनक कनक ते सौगुनी मागदिकता अधिकाय, या खाए बोराए बोरात नर या पा पा बोराए। ठीक है, कनक कनक ते सौगुनी, यहाँ पर एक कनक का अर्थ होता है सोना से, एक कनक का अर्थ होता है धतूरा से। यहाँ पर देखिए कनक का मतलब है, यहाँ पर कनक शब्द दो बार प्रयुक्त हुआ है, यानी कि एक ही एक ही शब्द से अधिक बार आने, एक ही शब्द एक से अधिक बार आए और उसका अर्थ अनेक हो। तो यहाँ पर कनक शब्द दो बार है, लेकिन इसका अर्थ क्या है, अलग है। उसी के बाद यहाँ पर घटा दो शब्द है, यानी कि दो बार आया है, तो इसका भी अर्थ क्या है, अलग अलग है। तो ये थे ट्रिक। तो यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना पड़ेगा। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Aman Gkains। तो यदि आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो आपको सभी चीज़ों की जानकारी मिलेगी। यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन से रिलेटेड फर्स्ट ईयर यानी कि first semester, second semester, fourth semester, fifth semester और सिक्स्थ सेमेस्टर, यानी कि जितने भी सेमेस्टर होते हैं आपको ग्रेजुएशन से रिलेटेड उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या पीडीएफ वगैरह सभी प्रोवाइड कराए जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे हम। तो हमारे अब क्या दिया गया है नेक्स्ट क्या है हमारा, अर्था अलंकार। ठीक है, अर्था अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार। यदि पंक्ति में मनु, जनु, मनहु, मानो, जानो आदि आता है वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जैसे देखिए ये उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा है यहाँ पर। हाँ, उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा क्या है, यदि पंक्ति में मनु, जनु, मनहु, मानो, जानो आदि आता है वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जैसे मान लीजिए कि ले चला साथ में तुझे कनक जयो भिक्षुक लेकर स्वर्ण। ठीक है, और क्या दिया है, नेत्र मानो कमल है। क्या है, नेत्र मानो कमल है। ये क्या है, हमारे उदाहरण है, ट्रिक है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले की तरफ हम। हाँ, तो हमारा नेक्स्ट क्या है हमारा उपमा अलंकार। उपमा अलंकार के बारे में बात करते हैं हम। जब पंक्ति में योजक चिन्ह आए, यानी कि इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम योजक चिन्ह बोलते हैं हिंदी में। ठीक है, इसे हम योजक माने कि योजक चिन्ह बोलते हैं हिंदी में, और इंग्लिश में क्या बोलते हैं आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और जो शब्द के नीचे लगा होता है, यानी कि इसके नीचे जो लगा होता है उसे हम अंडर स्कोर बोलते हैं। और जो माइनस वाला चिन्ह होता है यहाँ पर इसे योजक चिन्ह बोलते हैं हिंदी में, और कमेंट बॉक्स में आपको बताना है इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ठीक है। जब पंक्ति में योजक चिन्ह आए वह शब्द सा सी से सरिस आए तो उसे हम उपमा अलंकार कहते हैं। यह थी उपमा अलंकार की परिभाषा। तो इसका मतलब उदाहरण क्या है? मुख चंद्रमा सा सुंदर है, कर कमल सा कोमल है। मुख चंद्रमा सा सुंदर है, कर कमल सा कोमल है। यानी कि यह क्या है? ट्रिक है, इसको ध्यान में रखिएगा। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पर क्या दिया गया है? अब यहाँ पर हम आपको बताएंगे अनुप्रास अलंकार की परिभाषा। किसकी परिभाषा? अनुप्रास अलंकार की परिभाषा। तो इसकी उदाहरण क्या है? वर्ण, यानी कि इसका परिभाषा क्या है, आइए देखते हैं। ट्रिक क्या है? वर्ण में बार बार आए, क्या दिया है? वर्ण बार बार आए तो वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। यानी कोई भी जो शब्द है वो बार बार आए तो वहाँ पर क्या होता है? अनुप्रास अलंकार होता है। आइए देखते हैं तो इसके उदाहरण क्या है। जैसे चारू चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जल थल में, मधुर मधुर मुस्कान मनोहर मनुज वेशा उजियाला। तो यहाँ पर जल थल क्या है, ये क्या है, बार बार आ रहे हैं, ठीक है, तो वही बता रहा है, ठीक है। मधुर मधुर, यहाँ पर देखिए बार बार आया है मधुर मधुर, तो ये क्या हो गया? अनुप्रास अलंकार। आइए बढ़ते हैं आगे ट्रिक की तरफ। तो हमारा अगला क्या है? अतिशयोक्ति अलंकार। तो अतिशयोक्ति अलंकार किसे कहते हैं, तो इसमें जानेंगे हम। तो अयुक्ति, अतिशयोक्ति अलंकार का मतलब क्या होता है? जब किसी बात का वर्णन बहुत बढ़ा चढ़ाकर किया जाए तब वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है, ठीक है। यदि आप किस, किसी भी बात को बढ़ा चढ़ाकर कर रहे हैं तब वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होगा। तो इस वीडियो में सभी चीज़ों की जानकारी होगी आपको। ट्रिक्स के माध्यम से आप अलंकार को परिभाषा उदाहरण के साथ और ट्रिक के साथ समझने का प्रयास करें और अपने सभी एग्जाम को सफल बनावें, ठीक है। यानी कि यह वीडियो 10 क्लास के बच्चे, ट्वेल्थ, इलेवेंथ और नाइन्थ क्लास के बच्चे भी देख सकते हैं और उससे ऊपर जो हाई लेवल एग्जाम कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं वो बच्चे भी देख सकते हैं। उदाहरण के साथ भी है, ठीक है। जैसे मान लीजिए उदाहरण क्या है, आगे नदियाँ पड़ी अपार, आगे नदियाँ पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतर पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। यह क्या है? अतिशयोक्ति अलंकार है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। तो हमारा आगे क्या दिया गया है? अर्थ अलंकार, यानी कि रूपक अलंकार की परिभाषा है यह। चलिए बढ़ते हैं। तो रूपक अलंकार, रूपक, रूपक अलंकार किसे कहते हैं? जब पंक्ति में केवल योजक चिन्ह आए और सासी से न आए, ठीक है, योजक, खाली योजक चिन्ह यानी कि माइनस वाला चिन्ह आए तो वहाँ पर क्या होता है? रूपक अलंकार होता है। और उसके साथ क्या आए, न आए, योजक चिन्ह आए और सा सी से न आए, ये मतलब ये तीनों क्या है, न आए और योजक चिन्ह है, उसे हम रूपक अलंकार कहते हैं। और इसका उदाहरण क्या है?
मैया मैं तो चंद्र खिलौना लेहूँ, चरण कमल बंदो हरिराई, चरण कमल बंदो हरिराई, यह क्या थे? इसके उदाहरण हैं, ट्रिक है, ठीक है। योजक चिन्ह क्या है इसमें? क्या है? केवल योजक चिन्ह है और सा सी से नहीं है इसमें, देख लीजिए। तो ये क्या है? रूपक अलंकार है और ट्रिक भी है। चलिए बढ़ते हैं आगे हम, और इसमें हम जानेंगे अलंकार के कितने भेद होते हैं। अलंकार के मुख्यतः दो भेद होते हैं, आप सभी को पता होगा, नहीं पता होगा इस वीडियो को देखिए और जान जाइए। अलंकार के मुख्यतः दो भेद होते हैं, शब्द अलंकार और अर्थ अलंकार, ठीक है। अर्थ अलंकार और शब्द अलंकार, अलंकार के मुख्य दो भेद होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम, और यहाँ पर क्या दिया गया है? अलंकार का अर्थ, यानी कि अलंकार किसे कहते हैं? तो अलंकार किसे कहते हैं? दिया है अलम प्लस कार, यहाँ पर अलम का अर्थ है होता है आभूषण, ठीक है। अलंकार का अर्थ, तो अलम का अलम और प्लस कार, तो यहाँ पर अलम का अर्थ होता है आभूषण से, ठीक है। और इसकी परिभाषा क्या होती है अलंकार की? तो अलंकार की परिभाषा है काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को हम अलंकार कहते हैं। यह बचपन से पढ़ते आ रहे हैं आप, यदि आपको यह नहीं याद है तो आप पढ़ने में मतलब क्या है, कमज़ोर हैं। तो इस वीडियो को देखिए और आप तेज हो जाइए, ठीक है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें जिनको अलंकार की परिभाषा या अलंकार के बारे में नहीं मालूम है, क्योंकि इस वीडियो में आपको ट्रिक के साथ परिभाषा उदाहरण भी बताया जा रहा है। तो इस वीडियो का यदि आप पीडीएफ चाहते हैं तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना पड़ेगा। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Aman Gkains, ठीक है। धन्यवाद। चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, जय।